ना केक ना कोई मिठाई, आज एकदम यूनिक और मक्खन की तरह मुंह में घुल जाने वाली बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी डेजर्ट की रेसिपी लेकर आई हूँ मैं। ये पॉपुलर स्वीट डिश इंडिया की नहीं है, बल्कि मिडिल ईस्ट के एक देश लेबनान की है और इसका नाम है layali Lubnan. यकीन मानिए, आप एक बार इसे खाओगे तो तारीफ़ करे बिना नहीं रह पाओगे। और इसे बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ही कम चीज़ों से बन जाती है। ना आपको मावा चाहिए, ना मिल्क पाउडर, ना अंडा, ना कॉर्नफ्लोर। तो जब मेहमान घर पर आएँ तो उन्हें ये सुपर टेस्टी डेजर्ट बनाकर खिलाइए, वो भी हैरान रह जाएंगे और आपकी कुकिंग के फ़ैन बन जाएंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और शेयर करके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब बनाते हैं layali Lubnan. गैस पर एक पैन रखेंगे और फिर कोई कप या कटोरी सेट कर लेंगे और फिर सारी चीज़ें उसी के हिसाब से डालेंगे। तो यहाँ मैंने आधा कप चीनी डाली है और फिर आधा ही कप पानी भी डाला है। अब गैस ऑन करके इसकी एक चाशनी सी तैयार करनी है, लेकिन जलेबी की चाशनी जैसी गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए हमें। मतलब ये एक तार दो तार की चाशनी ना बन जाए। बस सात आठ मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर पका लीजिए ताकि ये थोड़ी चिकनी सी ऑयल की कंसिस्टेंसी की हो जाए। अब इसमें उबाला आने लगा है तो कुछ केसर के धागे डालेंगे ताकि इसका कलर अच्छा आए। वैसे ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो केसर मत डालो। ये देखिए अब पकते पकते ये कैसा चिकना सा हो गया है, लेकिन कोई तार नहीं बनी है, तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। इसलिए अब गैस को ऑफ कर देंगे और वन फोर्थ चम्मच नींबू का रस डालकर उसे भी मिक्स कर लेंगे। आप इसमें कोई एसेंस भी डाल सकते हो, जैसे वनीला, केवड़ा या फिर रोज़ एसेंस। वैसे मैंने तो दो तीन ड्रॉप्स वनीला एसेंस डाला है और इसे भी मिक्स कर लेंगे और फिर इसे उठाकर अलग रख देंगे। अब एक और पैन रखेंगे गैस पर और इसमें आधा कप सूजी डालेंगे। ये सूजी बारीक वाली लेनी है, मोटी वाली सूजी नहीं लेनी है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे मिक्सी में चलाकर पीस लीजिए ताकि वो बारीक हो जाए। अब इसे रोस्ट करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस थोड़ी ही देर भूनना है ताकि सूजी का कच्चापन निकल जाए। ध्यान रखिए कि इसे लो फ्लेम पर बस एक दो मिनट के लिए ही रोस्ट करना है ताकि इसका कलर ना चेंज हो और भुन भी जाए। बस अब ये भुन चुका है तो गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे निकालकर एक अलग बोल में रख लेते हैं। अब इसी पैन में दूध डालेंगे। ये फुल क्रीम दूध है, इससे हमारी ये रॉयल डेजर्ट और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मैंने टोटल तीन कप दूध लिया है। इसको पहले बॉईल करना है और फिर ये जो सूजी भून कर रखी थी उसे इसमें डाल देंगे और लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़ जाएं।
सूजी जब दूध में पकेगी ना तो वो गाढ़ी होने लगेगी। इस समय ध्यान रखिए कि गैस की फ्लेम लो ही रखिए। अब इसमें आधा कप चीनी भी डालेंगे। अगर कोई लम्स पड़ गए हों तो उन्हें इसी टाइम दबा दबा कर तोड़ लीजिए। अब ये चीनी, सूजी और दूध को साथ में पकने देंगे। ट्रेडिशनली इस रेसिपी में फूड कलर नहीं डालते हैं, लेकिन अगर आप चाहो तो डाल सकते हो। जब तक ये पक रहा है तब तक हम अपना बर्तन रेडी करते हैं। किसी भी तरह की डीप डिश ले लीजिए, मतलब कोई ट्रे या थाली जिसके कॉर्नर्स थोड़े ऊंचे हों, क्योंकि हमारी ये dessert layali Lubnan लेयर्स में बनती है। तो अगर छोटे कॉर्नर या बिना कॉर्नर वाला बर्तन लेंगे तो ये सेट नहीं हो पाएगी। इसमें कोई भी बिना स्मेल वाला ऑयल जैसे कि सनफ्लावर ऑयल या रिफाइंड ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे। अब यहाँ देखिए सूजी भी पकते पकते कितनी गाढ़ी हो चुकी है। भले ही ये लेबनान की डिश है, लेकिन हम तो इंडियन हैं, तो हमें अपना इंडियन टच तो डालना ही पड़ेगा ना। तो ये और भी ज़्यादा क्रीमी, शाइनी और सिल्की बने, उसके लिए इसमें एक से डेढ़ चम्मच देसी घी भी मिलाएंगे। इस वक्त इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है, बस इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि सूजी ठंडी होने के बाद अपने आप थोड़ी और गाढ़ी हो जाती है। तो अब गैस को ऑफ करेंगे और गर्म गर्म में ही सूजी को अपनी ग्रीस की हुई ट्रे में ट्रांसफ़र करेंगे। इसको ट्रे में पलटने के बाद सब तरफ अच्छे से फैला लेंगे ताकि एक इवन लेयर बने। अगर आप पकाते समय इसे बहुत ज़्यादा गाढ़ा कर दोगे तो खाने में ये बहुत सख्त लगेगा और अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन अगर मेरी तरह इतना ही गाढ़ा रखोगे तो खाने में एकदम मखमली सा मुलायम सा टेक्सचर आएगा और ये बहुत टेस्टी लगेगा। इसको हल्का सा एक दो बार टैप भी कर लेंगे ताकि ठीक से सेट हो। अब इस ट्रे को इस तरह से क्लिंग फिल्म लगाकर कवर कर देंगे। देखिए अगर आप कवर नहीं करेंगे तो आपकी सूजी ऊपर से एकदम सूख जाएगी, पपड़ी सी बन जाएगी, फिर खाने में वो सॉफ्ट मखमली टेक्सचर बिल्कुल नहीं आएगा। लेकिन अगर कवर करेंगे तो ऊपर की लेयर नहीं सूखेगी, तो कवर ज़रूर कीजिए। अब इसे ठंडा होने के लिए आप चाहो तो फ्रिज में भी रख सकते हो या फिर ऐसे ही किचन काउंटर पर ठंडा होने के लिए छोड़ दो। तो जब तक सूजी वाली लेयर ठंडी होगी तब तक हम अपनी नेक्स्ट लेयर बनाते हैं। एक बोल में 250 एम एल फ्रेश क्रीम डालेंगे। अगर आपके पास व्हिपिंग क्रीम हो तो आप वो यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ये रेगुलर फ्रेश क्रीम है तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। अब इसे एक दो मिनट के लिए लो स्पीड पर विस्क करेंगे। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो आप हैंड बीटर से भी विस्क कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। इसको बीच-बीच में रोकते भी रहिए, क्योंकि अगर एक साथ ही चलाते रहोगे तो क्रीम गर्म हो जाएगी और फिर उसमें से मक्खन निकल आएगा। अब इसमें पिसी हुई चीनी डालेंगे। मैंने यहाँ पाँच चम्मच भरकर पिसी हुई चीनी डाली है।
आपको अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा चीनी डालिए, कम मीठा पसंद है तो कम चीनी डालिए। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं। चीनी को भी साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बीट करते हुए जब ये हल्की सी थिक कंसिस्टेंसी पर आने लगे तो इसमें 10-12 ड्रॉप्स वनीला एसेंस भी डाल दें। अब यहाँ देखिए विस्क करते करते इसकी हार्ड पीक्स बनने लगी हैं, तो बस ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है। वैसे इसकी बहुत ज़्यादा हार्ड पीक्स इसलिए नहीं बनी क्योंकि ये व्हिपिंग क्रीम नहीं है, इसमें ऐसी ही पीक्स बनती हैं। और यहाँ देखिए हमारी ये सूजी वाली लेयर भी ठंडी हो चुकी है और अभी भी सॉफ्ट और क्रीमी है। तो अब इसके ऊपर हम अपनी फिटी हुई क्रीम की लेयर लगा देंगे। इसे हल्के हाथ से ही करिएगा, वरना क्रीम में जो एयर भरी है फैटने से वो ख़त्म हो जाएगी। जितनी थिक लेयर होगी ना क्रीम की, उतनी ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी हमारी ये layali Lubnan. अब इसको ऊपर से गार्निश करेंगे हम पिस्ता की कतरनों से, क्योंकि जो ट्रेडिशनल रेसिपी है उसमें भी पिस्ता ही यूज़ किया जाता है। वैसे मैंने तो बादाम की कतरनें भी डाल दी और साथ में ही थोड़े से ड्राई रोज़ पेटल्स भी यूज़ किए हैं। अब इसे फ्रिज में रख देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि हमारी क्रीम भी सेट हो जाए। अब एक घंटा हो चुका है तो मैंने इसे फ्रिज से बाहर निकाला और ये वो शुगर सिरप है जो हमने पहले बनाया था। अगर आप चाहो तो ये सारा शुगर सिरप इसके ऊपर एक साथ डाल सकते हो, या फिर जिसको जितनी ज़रूरत हो उसको उतना उसकी प्लेट में सर्व करते समय दे दीजिए। अब इसे कट भी कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मुलायम बना है ये नवाबी रॉयल डेजर्ट और टेस्ट तो इसका लाजवाब है ही। देखा आपने फ्रेंड्स, कितनी आसान रेसिपी है ये। पता है इसके टेस्ट के आगे ना आइसक्रीम, केक्स सब फेल हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके बताइए मुझे। और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।